हेलो फ्रेंड्स, मनपसंद खाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं bharwa karele ki recipe लेकर आई हूँ। आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, तो वीडियो को फ्रेंड्स आखिर तक ज़रूर देखना। चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए 500 ग्राम मैंने करेले लिए हैं। करेले को मैंने बढ़िया से ऊपर से छील लिया है और इसका बीज जो है वो अलग कर लिया है। जो कच्चे बीज थे वो मैंने ले लिए हैं और पके हुए बीज को मैंने साइड में हटा दिया है। तो करेले में मैंने एक चम्मच नमक लगाकर एक दो घंटे के लिए रख दिया था। ऐसा करने से करेले में जो कड़वापन होता है कम हो जाता है। तो चलिए गैस की तरफ बनाते हैं स्टफिंग। पैन में मैंने एक चम्मच सरसों का तेल डाला है, क्योंकि करेले सरसों के तेल में ही अच्छे बनते हैं। एक चम्मच souf डाल दी है, आधा चम्मच kalonji, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच mathi, आधा चम्मच धनिया के बीज डाले हैं। सारे मसालों को हल्का सा भून लेंगे। प्याज ऐड कर देते हैं, क्योंकि करेले में प्याज जो है थोड़ी ज़्यादा ही अच्छी लगती है। यहाँ पर मैंने दो प्याज को काट कर ले लिया है और प्याज को ज़्यादा फ्रेंड्स सुनहरा नहीं करना है, हल्का सा क्रंची ही रखना है। ये आधा कप मैंने भीगी हुई चने की दाल ली है। आज हम इसी से ही स्टफिंग बनाएंगे। तो देखिए चने की दाल को मैंने चार पाँच घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था, वो हल्की सी सॉफ्ट भी हो गई हैं और दो तीन मिनट के लिए हम प्याज के साथ इन्हें फ्राई कर लेंगे। दोनों चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। पाँच से छः मैंने हरी मिर्च ली है, जिसको थोड़ा मोटा मोटा सा ही मैंने काटा है। इसे भी मिला देते हैं। और अब मैंने करेले के जो छिलके थे और बीज थे, इनको तीन चार बार मैंने पानी से धो लिया है और अच्छी तरह से निचोड़ लिया है। ये भी ऐड कर देते हैं और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। देखिए सारी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो गई हैं। तो अब इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच haldi पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, एक चम्मच dhaniya powder डाल देंगे। मसालों को मिक्स कर देते हैं। देखिए स्टफिंग जो है बिल्कुल एकदम ड्राई बन के तैयार होनी चाहिए। एक आम को मैंने धोकर छीलकर कद्दूकस कर लिया है। दो चम्मच पल्प निकला है, इसे डाल देंगे और दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। देखिए चने की दाल की स्टफिंग हमारी बढ़िया सी बनकर तैयार है। आप इसे ऐसे भी रोटी के साथ भुजिया की तरह खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल देती हूँ ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाए।
करेले में भरने के लिए स्टफिंग भी हमारी तैयार और ठंडी भी हो गई है। तो करेले को भी मैंने दो तीन बार पानी से धो लिया, थोड़ा हल्का हल्का सा मैंने निचोड़ लिया था। तो निचोड़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसमें हम जितनी स्टफिंग आराम से आती है उतनी भर लेंगे। हर एक कोने में स्टफिंग भरनी है हमें और एक्स्ट्रा स्टफिंग को हम निकाल देंगे, हटा देंगे और ऐसे करेले को थोड़ा सा हम दबाकर चिपका देंगे। देखिए इस तरह से अंगूठे से हम हर कोने में स्टफिंग को भर देंगे और ऐसे एक्स्ट्रा स्टफिंग को बाहर निकाल देंगे और थोड़ा सा उंगली से दबाकर सेट कर देंगे। इस तरह से सारे करेले को मैं भरकर तैयार कर लूँगी। फ्रेंड्स, ये करेले बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। थोड़ी सी मेहनत तो ज़रूर लगती है, लेकिन कहते हैं ना कि मेहनत का फल मीठा होता है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया करो कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती हैंगी। देखिए, सारे करेले मैंने भरकर तैयार कर लिया। ये स्टफिंग बच गई है, इसे हम ऐसे ही यूज़ कर लेंगे। ये मैंने धागा लिया है, ये वही धागा है जिससे हम कपड़े वगैरह सिलते हैं। इससे हम करेले को बांध देंगे। थोड़ा सा धागा हम करेले के चारों ओर लपेट देंगे। देखिए, इतना ही लपेटना और ऐसे थोड़ी सी हमें नोट लगा देनी है ताकि करेले जो है खुले नहीं। देखिए, इस तरह से एक करेला और दिखाती हूँ मैं आपको बांध कर। देखिए, इस तरह से सिरा पकड़ेंगे और ऐसे चारों तरफ से करेले को लपेट देंगे और ऐसे गोल करके करेले को हम धागे के अंदर से निकाल देंगे। ये खुलने में भी आसान रहते हैं। इस तरह से सारे करेले को बांध कर तैयार कर लेंगे। ऐसा करने से स्टफिंग जो है अलटते पलटते वक्त पैन में निकलती नहीं है। सारे करेले को मैंने बांध कर तैयार कर लिया है। पैन में मैंने एक चम्मच सरसों का तेल फिर से गर्म किया है। तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा तब हम अपने इसमें करेले सेट कर देंगे। एक एक करके सारे करेले को पैन में सेट कर देंगे। सारे करेले को मैंने पैन में लगाकर सेट कर दिया है और हल्का सा नीचे से फ्राई होने देते हैं। देखिए हल्के से फ्राई हो गए हैं तो अब हम इसे इनकी साइड चेंज कर देंगे और ढक्कन ढक देते हैं ताकि ये जल्दी से फ्राई भी हो जाएं और पक भी जाएं। करेले को चेक कर लेते हैं। देखिए इनकी साइड को अब हम दो चम्मच की हेल्प से मैं चेंज कर रही हूँ क्योंकि एक चम्मच से पलटने में प्रॉब्लम हो रही थी। देखिए सारे करेले को मैंने ऐसे ही इनकी साइड चेंज कर दी है। इस प्रोसेस को हमें जब तक करना जब तक करेले अच्छी तरह से पक नहीं जाए। दोबारा से मैंने ढक्कन ढक दिया है और दो तीन मिनट के लिए हम फिर से पकने देते हैं।
देखिए करेले पर बढ़िया से निशान आ गए हैं गोल्डन कलर के। तो इधर से तो करेले हमारे पक गए, लेकिन नीचे से जो हैं वो अभी कच्चे हैं, तो इधर से भी हम पकने देंगे। ढक्कन ढक देते हैं और मीडियम फ्लेम पर दो तीन मिनट के लिए फिर से पकाएंगे। देखिए बढ़िया से करेले हमारे जो हैं फ्राई होकर तैयार हो गए हैं। तो इनको मैंने प्लेट में निकाल लिया। देखिए कितने बढ़िया करेले बनकर तैयार हुए हैं। चने की दाल की स्टफिंग के करेले बनकर तैयार हैं। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी करेले बने हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और घंटी भी दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.